नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है एक नए video में। दोस्तों, अगर आपके पास में कोई भी Samsung का mobile phone है और अगर आप उसमें fingerprint लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे, इस video के अंदर मैं आपको लाइव करके दिखाने वाला हूँ। Samsung ke mobile phone में अलग-अलग मॉडल का आता है। आपके पास किसी भी Samsung का mobile phone हो, सेटिंग सब में सेम होती है। जो मैं प्रोसेस बता रहा हूँ वो आप किसी भी Samsung के mobile phone में यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि fingerprint भी अलग-अलग टाइप से आता है। कई fingerprint तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे भी यहाँ पर क्लिक करोगे और यहाँ पर आपका ओपन हो जाएगा। कई fingerprint यहाँ पे आता है, आपका जो पावर बटन होता है उस पर आप जैसे टिक करोगे तो यहाँ पर आपका अनलॉक हो जाएगा। कई fingerprint यहाँ पर पीछे के साइड में आता है, जैसे हम फिंगर टच करेंगे और यहाँ पर ये ओपन हो जाता है। जैसे कि मेरे यहाँ पर पीछे के साइड में दिया गया है तो मैं इसी को इनेबल करूँगा। प्रोसेस सेम है, अगर आपको पावर बटन पे दिया गया है तो भी आपको जो मैं प्रोसेस बता रहा हूँ वही फॉलो करना है, कोई चेंज नहीं करना है। और अगर आपका यहाँ पर स्क्रीन पे दिया गया है तो भी आपको यही प्रोसेस यूज़ करना है। अगर आप भी Samsung के mobile phone में fingerprint लगाना चाहते हैं तो फिर इस video में बने रहिएगा। चलिए दोस्तों, आज का video शुरू करते हैं। उसके बाद में आपको अपने mobile phone की सेटिंग में जाना है और यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन, सिक्योरिटी पासवर्ड इस टाइप से आपको ऑप्शन मिलेगा। जैसे भी यहाँ पर मिला हुआ है लॉक स्क्रीन, हो सकता है कि आपके mobile phone में सिक्योरिटी पासवर्ड इस टाइप से आपको ऑप्शन मिल सकता है। तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर आप क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद में सबसे पहले आपको एक पिन सेट करना पड़ेगा आपके mobile phone में अगर पिन नहीं है तो। जैसे कि मैं अभी दिखा देता हूँ, मेरे mobile phone में पहले से मैंने स्क्रीन लॉक लगा रखा है। यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर दिखा देता हूँ, ये जो स्क्रीन लॉक है वो आपके पास होना चाहिए पहले से, ठीक है। अगर आपके पास स्क्रीन लॉक नहीं लगा रखा है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सेटिंग में जाना है आपको और यहाँ पर लॉक स्क्रीन पे क्लिक करना है और यहाँ पर पिन का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो पहले से आपका लगा हुआ है तो यहाँ पर पूछेगा, जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और जैसे डालूंगा तो यहाँ पर ये पूछ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर नो सिक्योरिटी बता रहा है, यानी मेरा कोई पिन नहीं है। तो सबसे पहले आपको एक पिन सेट करना पड़ेगा, क्योंकि जब हम fingerprint को लगाएंगे तो अगर किसी कारणवश हमारी अंगुली या टच हो, होने के बाद में भी हमारा fingerprint इनेबल नहीं हुआ तो फिर उस कंडीशन में हमारा mobile phone हम कैसे ओपन करेंगे। इसीलिए सबसे पहले आपको एक पिन सेट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पिन के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं एक पिन सेट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने एक पिन सेट कर लिया। ये आपको याद रहना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप भूल जाएं, ठीक है। जो आपको याद रहता है वही आप पिन सेट कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको एग्री पे क्लिक कर लेना है।
और यहाँ पर मैंने पिन सेट कर दिया, एक बार मेरा पिन सेट हो गया, लॉक स्क्रीन सेट हो चुका है। अब आपको fingerprint इनेबल करना है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा fingerprint का। हर मोबाइल में अलग अलग ऑप्शन मिलता है। अभी यह मेरा fingerprint का यहाँ पे फेस का यहाँ पे आ, हो सकता है आपको ऊपर नीचे कहीं पर भी मिले तो ढूंढ लीजिएगा, थोड़ा मोबाइल में सेटिंग चेंज हो सकता है, बाकी सब प्रोसेस सेम है। तो यहाँ पर फिंगर्स पे क्लिक करूँगा मैं। अब आपको जो अभी जो आपने पिन बनाया था वो आपका डालना पड़ेगा। चलिए मैं डाल देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा ये ऑलरेडी बता रहा है कि इस टाइप से आपको अपनी जो फिंगर है वो स्वैप करनी पड़ेगी। जैसे कि मेरे पीछे के साइड में यहाँ पर दिया गया तो मैं इसी टाइप से अभी स्वैप करके आपको दिखाऊंगा। और अगर साइड में होगा तो साइड में भी आपको इसी टाइप से स्वैप करना है अपने फिंगर को और आपका फिंगर लॉक लग जाएगा। और यहाँ पे भी है तो भी आपको इस टाइप से घुमा फिरा के बार बार करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर अभी मैं आपको लाइव करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने किया तो अभी यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा थोड़ा आ रहा है ना, तो मैं इस टाइप से सेव कर रहा हूँ, आप देख लीजिएगा। यहाँ पर ये मैं कभी रखता हूँ, इस टाइप से ऐसे सेव कर रहा हूँ, ठीक है। ये आप देख लीजिएगा, मेरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है मेरा फिंगर। उसके बाद में यहाँ पर डन के बटन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर बोल रहा है try is out, touch finger scanner unlock your phone verification ID, ठीक है। एक बार मुझे वापस करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर मेरा मैच हो गया और यहाँ पर fingerprint वन लग चुका है, मेरा लॉक लग चुका है, ठीक है। तो अब मैं इसको यहाँ पर इसको बंद करता हूँ, लॉक करके दिखाता हूँ। लॉक हो गया मेरा मोबाइल हंड्रेड परसेंट। उसके बाद में यहाँ पर मैं एक तो मैं पासवर्ड से भी ओपन कर सकता हूँ, लेकिन हमें तो fingerprint लगा रखा है। पासवर्ड तब यूज़ करना जब आपका fingerprint काम ही ना करे, बाकी आप यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमारा अभी फिंगर से फिंगर में लगा के आपकी अभी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मेरा fingerprint है, तो चलिए इस पर मैंने क्लिक किया, दोबारा ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने क्लिक किया और ये ओपन हो गया मोबाइल। हमारा लॉक है वो अनलॉक हो चुका है। इस पर मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर इस पर इस टाइप से क्लिक करना है और यहाँ पर मैं बताता हूँ, यहाँ पर इस टाइप से आपको क्लिक करना है। आपका mobile phone सही से नहीं क्लिक नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर इस टाइप से यहाँ पर ये अनलॉक हो गया, ठीक है। बस आपको अंगुली यहाँ पर टच करनी और आपका अनलॉक हो जाएगा। अगर यहाँ पे है तो भी इसी टाइप से टच करनी, यहाँ पे है तो भी इसी टाइप से टच करना है और आपका अनलॉक हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप किसी भी Samsung mobile phone में fingerprint को इनेबल कर सकते हैं।